प्यारे बच्चों, यह भी यह वीडियो कक्षा सात के लिए संस्कृत कल्प पाठ्य पुस्तक के वीडियो के इस भाग में आज हम लोग चतुर्थ पाठ के प्रश्नोत्तरों को जानेंगे। चतुर्थ पाठ के पश्चात पंचम पाठ, षष्ठम पाठ, इस तरह से क्रम से अष्टम पाठ तक के प्रश्नोत्तर इस वीडियो में मैं डालूँगा। जिसमें आप देख रहे हैं जो इस यह अध्याय कविता है जिसका वीडियो मैंने पहले ही बनाया हुआ है। वीडियो के मेरे चैनल में आप जाकर इस अध्याय का वीडियो भी आप पुनः देख सकते हो। प्रश्नोत्तर इस प्रकार से है। पहला प्रश्न जो है वहाँ नवीन शब्द है, नया शब्द उच्चारण के लिए दिया हुआ है, अभ्यास के लिए, बोलकर पढ़ने के लिए। दूसरा जो प्रश्न है वह है मौखिक कार्यम। मौखिक कार्यम का प्रश्न जो है वह इस प्रकार से है, जिसमें कि उन प्रश्नों का जवाब उचित रूप में लिखना है। जैसे है, प्रातः काले छात्राः कुत्र गच्छन्ति, तो इसका जवाब होगा कि प्रातः काले छात्रा विद्यालयं गच्छन्ति। दूसरा प्रश्न है, विद्यालये छात्राः किं कुर्वन्ति? विद्यालये छात्राः पठन्ति। विद्यालय में छात्र पढ़ते हैं। कः विद्यादानं करोति? तो गुरु गुरुः विद्यादानं करोति, गुरु विद्यादान करते हैं। इसके बाद है छात्राः विद्यालये किं पठिष्यन्ति, अर्थात सभी छात्र विद्यालय में क्या पढ़ेंगे? तो छात्राः विद्यालये नव पाठम पठिष्यन्ति, सभी छात्र विद्यालय में नए पाठ पढ़ेंगे। इसके बाद लिखत में है पूर्ण वाक्य उत्तर प्रश्नोत्तर में इस इन प्रश्नों का जवाब कंप्लीट फुल सेंटेंस में लिखना है। से है वयम संवादे काम भाषां वदिष्यामः, अर्थात हम लोग बातचीत में, संवाद में किस भाषा में बोलेंगे, कौन सी भाषा बोलेंगे? तो इसका प्रश्न का इस प्रश्न का उत्तर होगा वयम संवादे संस्कृतम भाषां वदिष्यामः, हम लोग संवाद में संस्कृत भाषा बोलेंगे। वयम पठनाय कुत्र गमिष्यामः, हम लोग पढ़ने के लिए कहाँ जाएंगे? वयम पठनाय विद्यालयं गमिष्यामः, हम लोग पढ़ने के लिए विद्यालय जाएंगे। वयम कानि विषयानि पठिष्यामः, हम लोग कौन कौन सी विषय पढ़ेंगे? कानि विषयानि सभी विषयों के नाम के बारे में है। तो वयम इतिहासम भूगोलम गणितम विज्ञानम च विषयानि पठिष्यामः, हम लोग इतिहास, भूगोल, गणित और विज्ञान विषय पढ़ेंगे। इसके बाद है वयम गुरुनाम एव के भविष्यामः, के भविष्यामः तो इसमें अंतेवासिनः मतलब उनके अनुसार से चलने वाले, उनके बताए गए रास्तों पर चलने वाले यानी गुरु के साथ चलने वाले को अंतेवासिनः कहते हैं। तो यहाँ पर अंतेवासिनः होगा। तो वयम गुरुनाम एव अंतेवासिनः भविष्यामः, हम लोग गुरु के गुरुओं के अंतःवासिन यानी गुरु के साथ में चलने वाले बनेंगे। यानी उनके बताए गए निर्देशों पर चलने वाले इस प्रकार से यह प्रश्नोत्तर है। इन्हें बोलकर पढ़कर समझे और याद करें। इसके पश्चात दूसरा जो प्रश्न उत्तर है, यह रिक्त स्थानानी है। तो यहाँ जो खाली स्थान दिया गया है, इन रिक्त स्थान इन रिक्त स्थानों को भरना है। इतिहासम के बाद में रिक्त स्थान है, इस प्रकार से यहाँ पर देखें। इतिहासम, गणितम, भूगोलम, विज्ञानम, ज्ञानमयम, रुचिरम। ज्ञानमयम के बाद में रुचिरम है, जो अंडरलाइन किया हुआ है, रुचिरम। नैतिक शिक्षा के बाद सुखदा होगा, सरला। नैतिक शिक्षा, सुखदा सरला। हिंदी भाषा चो सदा मधुरा। इस प्रकार से यह पूरा हो जाएगा। इसका ख नंबर में है, इह बहवो गुरुवा शोभन्ते। तो यहाँ पर जो रिक्त स्थान है, इसमें बहवो और शोभन्ते। इह बहवो गुरुवः शोभन्ते। विद्यादाने निरता सकला, सभी विद्यादान में लगातार लगे हुए हैं। अस्माभि ते सर उच्यन्ते, हम सभी उनको, उन लोगों को सर कहते हैं। संस्कृत गुरुवः नितराम सरला, यहाँ पर संस्कृत गुरुवः होगा और निरताम सरला, इस प्रकार से। इसके पश्चात तीसरा नंबर है, जिसमें स्थूल पद है, यानी बोल्ड में जो दिया हुआ है, इसके स्थान पर प्रश्न निर्माण करना है। आपकी परीक्षाओं में जब भी यह आता है तो यह रेखांकित रहता है, तो स्थूल शब्द के जगह में होगा रेखांकित पदानी आदृत्य प्रश्न निर्माणम कृत। तो इस प्रकार के प्रश्न एक जगह होते हैं। पूर्ण वाक्य प्रश्न उत्तर भी एक जगह, एक स्थान पर लिखे जाते हैं सभी अध्याय के। तो यह अवश्य निश्चित रूप से आता है, हर एक परीक्षाओं में आता है। तो इस प्रकार से इसका अभ्यास जरूर करेंगे। तो इसमें उसके स्थान पर प्रश्न वाले जो शब्द हैं वह इस प्रकार से हैं। जो यहाँ पर है, अहम विद्यालय पठामि, मैं विद्यालय में पढ़ता हूँ, तो विद्यालय के स्थान पर जो शब्द होगा वह होगा कुत्र। तो अहम कुत्र पठामि, मैं कहाँ पढ़ता हूँ। वयम परस्परम संस्कृतम वदिष्यामः, तो संस्कृतम के स्थान में है तो यहाँ पर होगा भाषा है जिसमें कम, तो संस्कृतम के स्थान पर यहाँ पर वयम परस्परम कम वदिष्यामः, हम लोग आपस में क्या बोलेंगे, किसको बोलेंगे, तो क्या क्या कहेंगे, तो इसमें कम होता है। तो इसके बाद है विज्ञानम ज्ञानमयम रुचिरम, तो विज्ञानम, तो विज्ञानम के स्थान पर यहाँ पर किम होगा, किम ज्ञानमय ज्ञानमयम रुचिरम, विषय है, विषयानी या नपुंसकलिंग का शब्द है, इसलिए इसमें किम होगा। इसके बाद है शिक्षका विद्यादानम कुर्वन्ति, तो विद्यादानम यह भी नपुंसकलिंग का शब्द है, इसलिए इसके स्थान पर किम होगा, तो शिक्षका किम कुर्वन्ति।
इसके बाद है हिंदी भाषा मधुरा सरला। मधुरा के स्थान पर है तो मधुरा स्त्रीलिंग का शब्द है तो इसके स्थान पर होगा का। हिंदी भाषा का अस्ति। हिंदी भाषा कौन है? मतलब मधुरा है, कैसी है? इसके बाद भाषिक कार्य भाषिक कार्य में है तो प्रश्नोत्तर वह <coughs> पहले पहले भाग में संज्ञा सर्वनाम के शब्द हैं, दूसरे भाग में क्रिया का शब्द है, उसके साथ में उचित मेलन करना है, मिलाना है तो वह इस प्रकार से होगा। पहला जो है अहम अहम के साथ में आएगा, आमी लगता है तो पठिष्यामि, अहम पठिष्यामि उसके सामने में इस प्रकार से लिखेंगे। इसके बाद वयम के सामने तरिष्यामा है तो आठवां नंबर तरिष्यामा आएगा, क्योंकि आमा लगता है, तरिष्याम, वयम तरिष्यामा, छात्रा के सामने गायंती, अंति लगता है बहुवचन में, प्रथम पुरुष बहुवचन में तो छात्रा गायंती, कन्ये वदता, कन्ये द्विवचन का शब्द है, वदता लगना है। फिर ते में अंति लगता है, ते गच्छन्ति, शिक्षका पाठयन्ति लगेगा, शिक्षका बहुवचन है, पाठयन्ति बहुवचन। फिर वानराः बहुवचन का शब्द है, कुर्दंती होगा, अंति लगना है। फिर सत्यम वद मतलब सत्य बोलो, इस प्रकार से इन प्रश्नों के उत्तर हैं। इसके बाद है शब्द अशुद्ध है, जो बोल्ड से है, उसके स्थान पर उसको सही करना है, यह भी रेखांकित रहेगा और इसे सही करना है। तो फले जैसे द्विवचन का शब्द है, पतंती ना लग के वहाँ पर पतता होगा, तो फले पतता इस प्रकार से लिखेंगे, फले पतता। इसके पश्चात है नद्यः परोपकाराय बहती, बहती दिया है तो नद्यः बहुवचन का शब्द है तो उसमें होगा नद्यः परोपकाराय बहंती। जिसके पश्चात आपके प्रश्न में जो है वह है कन्ये विद्यालयम गमिष्यन्ति, गमिष्यन्ति ना होके कन्ये द्विवचन का शब्द है, उसमें होगा गमिष्यता। फिर आवाम, आवाम के साथ हमेशा स्व लगता है, संति नहीं लगता है, तो उसमें आवाम नरो स्व। तो वयम भोजनम तो खादामी ना होके आमह लगता है तो खादामह, वयम भोजनम खादामह। इसका तीसरा नंबर प्रश्न जो है उसमें जो ऑड है उसे चुन करके अलग करना है। तो पहले ग्रुप में जो इसमें देख रहे हैं, इसमें जितनी भी क्रियाएँ हैं लगभग सभी क्रियाएँ, ज़्यादातर क्रियाएँ इसमें भविष्यत काल की है। एक क्रिया लट लकार की है पिबती, तो वह पिबती अलग हो जाएगा।
इसके बाद यहाँ पर ख नंबर में बाकी जितना भी है वह सब प्रथम पुरुष का है, एक अहम को छोड़कर तो वह अहम इसमें ऑड है तो उसको अलग कर देंगे, इस प्रकार से सामने लिखेंगे। इसके बाद ग नंबर में बाकी ज़्यादातर जितने भी शब्द हैं वह सभी सप्तमी विभक्ति का है, एक पुष्पानी को छोड़कर। सभी सप्तमी विभक्ति में आता है तो पुष्पानी को अलग करके सामने बगल में लिख देंगे। इसके पश्चात है घ नंबर में जितने भी शब्द हैं वह अनेन को छोड़कर बाकी सभी षष्ठी विभक्ति के हैं, तो अनेन उसमें ऑड है तो उसको अलग कर देंगे। इसके बाद नीचे घ अंगा नंबर में एक गणित को छोड़ करके बाकी जितनी भी, जितने भी शब्द हैं वह संस्कृत हो, तमिल हो, हिंदी हो, यह तीनों भाषाएँ हैं तो वह वहाँ गणित विषय है, इसलिए गणित अलग हो जाएगा। किम के कानी के बीच में कह कौन होता है, पुल्लिंग का शब्द है, बाकी नपुंसक लिंग है, इसलिए यह ऑड है तो कह अलग हो जाएगा ना। इसके बाद है जो इंस्ट्रक्शन के अनुसार से चौथा नंबर में कोष्टक में दिए गए निर्देश के अनुसार से उसमें क्रिया का रूप लिखना है, तो क्रीड का रूप ही भरना है और लट लकार, तो वयम के साथ में आमह लगता है तो उसमें वयम कंदुकेन क्रीडामह हो जाएगा, हम लोग गेंद खेलते हैं। रक्ष धातु लोट लकार, लोट लकार यानी अनुज्ञा सूचक में तो वयम देशम रक्षाम, इसमें विसर्ग न लगाएँगे क्योंकि आनी आ, आम होता है लोट लकार में, तो उसमें रक्षाम लग जाए, हो जाएगा रक्षाम। इसके बाद है गौ नंबर में वयम पाठम, यहाँ पर लंग लकार का प्रयोग करना है स्मृति धातु में, तो यहाँ पर आगे अ लगा के हम पीछे आम हो जाएगा तो अस्मराम, वयम पाठम अस्मराम, यानी हम लोगों ने पाठ याद किया। आवाम शत्रुम न त्यक्षावह, मतलब हम लोग शत्रु को नहीं छोड़ेंगे। यह भविष्यत काल में है, लृट लकार में त्यज का रूप है होता है त्यक्ष, यहाँ पर अक्षा का यूज किया जाएगा त्यक्षावह, इस प्रकार से। इसके बाद जो है उसमें गम धातु का गच्छ रूप प्रयोग में आता है लट लकार में, इसलिए गच्छ का प्रयोग होगा तो आवाम आपनम गच्छाव, गच्छाव होगा। अहम, अहम के साथ में लंग लकार में अम का प्रयोग किया जाता है, पीछे और आगे और लगता है तो वह यहाँ पर अपिबम लगेगा, तो अहम जलम अपिबम, मैंने जल पिया। इस प्रकार से इसके प्रश्नोत्तर होंगे।
तो इसके पहले आपने चतुर्थ पाठ के प्रश्नोत्तरों को देखा। यह पंचम पाठ है, सर्वे संतु निरामया, यानी सभी निरोगी हों। इस पाठ का वीडियो भी मैंने पहले ही बनाया हुआ है। इस पाठ के वीडियो को समझने के लिए आप मेरे चैनल में पाठ का नाम पाठ पाँच लिखेंगे, उसमें सर्वे संतु निरामया अगर लिखेंगे तो आपको वह वीडियो दिख जाएगा। तो इस वीडियो को आप देखकर समझ सकते हो। इस पाठ का प्रश्नोत्तर इस प्रकार से है। पहला, जैसे मैंने पहले भी बताया कि इसमें नवीन शब्द है, नए शब्द हैं, इसमें शब्दों का उच्चारण करने के लिए, बोलने के लिए है, पढ़ने के लिए है, तो यह पढ़ने के अभ्यास के लिए। दूसरा नंबर मौखिक कार्यम है, जिसका उत्तर इस प्रकार से है। जो प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है, माता शिशुम कुत्र अनयत, क्योंकि यहाँ पर पिता लेके जाता है तो पिता बच्चा बच्चा हालांकि इसमें जो वार्तालाप पाठ में दिया गया है वह पिता के साथ में है, लेकिन माता बच्चे को, को ही लेकर साथ में माता जाती ही है, इसलिए यहाँ पर कॉमन सेंस की बातें हैं इसमें। तो माता घबराने की बात नहीं, इसमें माता शिशुम कुत्र अनयत, तो माता बच्चे को कहाँ लेकर के, के गई, तो माता बच्चे को चिकित्सालय लेकर के गई। चिकित्सालय कहते हैं, चिकित्सालय में यहाँ पर शब्द होगा कुत्र के स्थान पर, और बाकी सेंटेंस का भाग रिपीट हो जाएगा। सर सिर्फ एक शब्द या या इसमें रिप्लेस होगा और वह वाक्य इस प्रकार से होगा, माता शिशुम चिकित्सालयम अनयत। इसके बाद है शीतकाले कानि वस्त्राणि धारयेत, ठंडी के समय में हाँ कौन से कपड़े पहनने चाहिए, तो शीतकाले ऊर्णानि वस्त्राणि धारयेत, तो शीत के समय में ऊनी कपड़े पहनने चाहिए। इसके बाद है शीतकाले कानि पेयानि मा पीव, ठंडे के समय में कैसा पेय ना पिए, मतलब शीतकाले शीतलानि पेयानि मा पीव, ठंडे के समय में ठंडा पेय यानी ठंडा शरबत, ठंडा पेय, कोल्ड ड्रिंक ना पिए। शीतलानी कानी की जगह में हो जाएगा शीतलानी, शीतलानी पेयानी है ही, पेयानी शीतलानी पेयानी मा पीव। इसके बाद है सूर्यातपस्य तीव्रतया शरीरेषु किं भवति, तो सूर्यातपस्य तीव्रतया शरीरेषु निर्जलीकरण भवति, तो किम के स्थान पर निर्जलीकरण जाएगा और सेंटेंस रिपीट हो जाएगा। सूर्यातपस्य तीव्रतया शरीरेषु निर्जलीकरण भवति, पसीना चलने के कारण से पानी की कमी हो जाती है शरीर में, तो उसका शरीर का शरीर से पानी का निर्जलीकरण होता है, कहते हैं उसको निर्जलीकरण होना, निर्जलीकरण भवति। इसके बाद कर्तितेषु कर्तितेषु फलेषु काः तिष्ठन्ति? कर्तितेषु फलेषु मक्षिकाः तिष्ठन्ति। कटे हुए फलों पर मक्खियाँ बैठती हैं तो कटे हुए फल नहीं खाने चाहिए। ज़्यादा देर का रखा हुआ होता है तो कटे हुए फल ना खाने चाहिए। इसके बाद है सर्वे कीदृशाः सन्तु, तो सर्वे निरामयाः सन्तु। सभी कैसे हों तो सभी निरोगी हों, तो वही है कि कीदृशाः के स्थान पर निरामया। इसके बाद है लिखत में पूर्ण वाक्य अनुत्तरत। तो इसमें पूर्ण वाक्य अनुत्तरत में जो पहला प्रश्न है वह इस प्रकार से है, मस मशकः कानि रोगानि भवन्ति? मच्छरों से कौन कौन से रोग होते हैं? तो मस मशकः डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया च रोगानि भवन्ति। मच्छरों से डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया रोग होते हैं। मशकः डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया च रोगानि भवन्ति। व्यायामं कदा करणीयं? व्यायामं प्रातः करणीयं। कदा के स्थान पर प्रातः हो जाएगा, सुबह में में करना चाहिए। प्रतिदिनं कतिवारं दन्तधावनं करणीयं? प्रतिदिनं द्विवारं दन्तधावनं करणीयं। प्रतिदिन दो बार दांत साफ करने चाहिए। सर्वे कानि पश्यन्तु? सर्वे भद्राणि पश्यन्तु। सन्तु अगर हो तो निरामया। अब यहाँ पर है कानि पश्यन्तु तो भद्राणि पश्यन्तु। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु। ग्रीष्मकाले किं किं पिबेत्? ग्रीष्मकाले तक्रम, आम्ररसम, निम्बरसम, लवण शर्करा विलयनं विलयनं च पिबेत्। क्या? आम्ररसम, तक्रम, आम्ररसम, निम्बरसम, लवण शर्करा विलयनम च पिबेत्। तक्रम मतलब लस्सी, आम का रस, नींबू का रस और नमक चीनी पानी का घोल को कहते हैं लवण शर्करा विलयनम च पिबेत्। इस प्रकार से।